नमस्कार मित्रों, तो यहाँ पे आप सरीन मशीन देख रहे हैं और सरीन मशीन में जो डायमंड हम चढ़ाते हैं उसके बाद उसकी 4P की साइन लगाने के बाद यहाँ पे 4P का स्टिचिंग होता है। जहाँ पे आप देख सकते हैं डायमंड है वो स्टिचिंग हो रहा है, उसका अलाइनमेंट है वो हो रहा है। यहाँ पे जो आप सरीन मशीन देख रहे हैं वहाँ पे मैपिंग की प्रोसेस हो रही है। यहाँ पे जितने भी छोटे डायमंड्स है उसमें हम मेकेबल डायमंड बिठाते हैं और ये रफ फॉर्म में है उसमें से हम पॉलिश डायमंड है उसका मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेज पे डायमंड है जिस पे हम बॉल इंक्लूजन की प्रोसेस कर रहे हैं। अभी बॉल इंक्लूजन क्या है, डायमंड में काफ़ी सारी डिफेक्ट्स रहती है, खड्डे रहते हैं जिसमें डायमंड है वो बीट जाता है। उसका मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए हम उस पर 4P की साइन लगाते हैं और 4P का स्टिचिंग होने के बाद उसका हम घाट है वो क्रिएट करते हैं। अभी ये घाट है वो क्या आता है, जो रोज शेप डायमंड का आता है वैसा ये मैन्युफैक्चरिंग करके हमें 4P machine देता है। तो यहाँ पे आप स्टिचिंग की प्रोसेस देख रहे हैं। स्टिचिंग में हमें जो मार्किंग की है, ये मार्किंग जो हमने की है ना, वो यहाँ पे जो आप सरीन मशीन देखते हैं उस पे ही मार्किंग हमने प्रोसेस की है। स्टेज पे डायमंड रखा, उसके बाद उसका मैपिंग किया, मैपिंग करने के बाद ये डायमंड है उसमें हम 4P की साइन है वो बिठाते हैं, लेकिन उससे पहले उसमें मेकेबल बिठाना है। अगर उसमें कोई इंक्लूजन रहेगा तो इंक्लूजन 4P की प्रोसेस करनी है और उसके बाद ये डायमंड है वो फाइनलाइज होके साइन लगाने के बाद यहाँ पे स्टिचिंग है वो होता है। तो आपने आज देखा कि सरीन मशीन है वो मार्किंग करने के बाद स्टिचिंग की प्रोसेस है वो कैसे होती है।